आज मैं दिखाऊंगी कि आप लोग बॉइल्ड आलू से कैसे आप बना सकते हैं ये डिलिश्यस बिंगॉली आलू की चाट जिसे हम कहते हैं आलू काबली ये स्पाइसी, टैंगी और बिल्कुल वीगन रेसिपी हैं पहले हमें बनाना परेगा एक मसाला ये मसाला बिंगॉली चाट मसाला भी कहते हैं इसको इसको हम भाजा मोशला कहते हैं इस मसाले से आपको ऑथिन्टिक वाली फ्लेवर मिलेगा एक तवा में मैं रोस्ट कर लोंगी एक टीस्पून सौफ, एक टीस्पून जीरा, एक छोटी इलाईची और इसको मीडियूं फ्लेम में रोस्ट करेंगे थोरु देर रोस्ट होने के बाद मैं डाल दूँंगी 1 Hai टीस्पोन काला नमक और फ्लेम बंद कर देंगे और इसको निकालके थोरा थंडा कर लेंगे और फिर इसको मिक्सी मेंडाल के पीच लेंगे अब कुछ boiled आलू लेंगे इसको roughly chop कर लेंगे मैं हाथ से ही कर रहे हूँ आप चाते हैं तो chopping board भी use कर सकते हैं थोड़ा बड़ा बड़ा pieces रखना परेगा आलू काबली में छोटी pieces नहीं जाते हैं क्योंकि जल्दी mash हो जाता है इसलिए तो बड़ा बड़ा piece करके roughly chop कर लेंगे फिर डाल देंगे tamarind का paste अगर आपके पास fresh tamarind ना हो तो आप मेरे जैसे packet वाला भी use कर सकते हैं equally flavored होता है अब इमली और आलू को अच्छे से mix कर लेंगे इसके बाद एक एक करके डाल देंगे boiled मटर, soaked चना आपके लिए मैं measurement description में mention कर दूंगी chopped onions डाल देंगे हरा धनिया chop करके और हरी मिर्चे भी chop करके डाल देंगे अब डाल देंगे नीम्बू का रस मैं एक नीम्बू की आधा हिसा यूज कर रही हूँ एक मीडियम साइज नीम्बू की इमली में अल्रेडी थोड़ा खटास होती है तो आपके हिसाब से आप नीम्बू का रस डाल सकते हैं अब इसको हल्क की हाथों से मैश कर लेंगे मतलब मिक्स कर लेंगे मैश करने से आलू तूट जाएगा सो ऐसे मिक्स कीजिए ताकि आलू ना तूटे इसके बाद हम डाल देंगे वो तैयार किया हुआ भाजा मोशला इसको आपके हिसाब से डालिए और मैंने यह आप पे डाला है एक टी स्पून के करीब थोड़ा काला नमक डाल देंगे आप काला नमक डालने से पहले थोड़ा टेस्ट कीजिए नमक जरूरी है की नहीं फि आप काला नमक डाल सकते हैं बस हमारी आलू काबली बिलकुल तयार है आप इसको सर्विंग बोल में डालके सब के साथ शेर कर सकते हैं और इस रेसिपी को आप अगर थोड़ा कस्टमाइज करें जैसे कि आप प्याज नहीं डाले उसमें आप क्यूकंबर या टमेटो डाले तो आप ये व्रत में भी खाल सकते हैं आप सो के शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बाई